जय शनि देव दोस्तों, आपकी राशिफल चैनल में आपका हार्दिक अभिनंदन है। आइए विस्तार से जानिए आज का पंचांग 7 जुलाई 2024। आज जाने शुभ मुहूर्त और राहुकाल का समय। आज का पंचांग 7 जुलाई Today Panchang. रविवार 7 जुलाई को आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि है। इस तिथि पर चंद्रमा कर्क राशि में मौजूद होंगे। प्रतिदिन का पंचांग देखने के लिए फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप चैनल फॉलो करें तथा अपने किसी भी सुझाव के लिए हमारे चैनल पर कमेंट करें। आइए पंचांग को विस्तार से जानिए। व्हाट्सएप चैनल फॉलो करें। तो चलिए अब बात करते हैं आज की पंचांग के बारे में। आज 7 जुलाई 2024 का दैनिक पंचांग। आज का पंचांग 7 जुलाई 2024 को आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि है। इस तिथि पर पुष्य नक्षत्र और हर्षना योग का संयोग रहेगा। दिन के शुभ मुहूर्त की बात करें तो रविवार को अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट बारह बज के तिरपन मिनट मिनट तक है। राहुकाल सुबह ग्यारह बज के अट्ठावन मिनट बारह बज के तिरपन मिनट मिनट तक रहेगा। चंद्रमा कर्क राशि में मौजूद रहेंगे। हिंदू पंचांग को वैदिक पंचांग के नाम से जाना जाता है। पंचांग के माध्यम से समय और काल की सटीक गणना की जाती है। पंचांग मुख्य रूप से पांच अंगों से मिलकर बना होता है। ये पांच अंग तिथि, नक्षत्र, वार, योग और करण है। यहाँ हम दैनिक पंचांग में आपको शुभ मुहूर्त, राहुकाल, सूर्योदय और सूर्यास्त का समय, तिथि, करण, नक्षत्र, सूर्य और चंद्र ग्रह की स्थिति, हिंदू मास और पक्ष आदि की जानकारी देते हैं। तिथि द्वितीया 28 रेशियो 59 तक, नक्षत्र पुष्य 29 रेशियो 58 तक। प्रथम करण बालवा शाम के चार बज के बयालीस मिनट तक, अद्वितीय करण कोवाला 28 रेशियो 59 तक, पक्ष शुक्रवार रविवार योग हर्षना छब्बीस शून्य आठ तक, सूर्योदय पाँच बज के तैंतीस मिनट, सूर्यास्त शाम के सात बज के सत्रह मिनट, चंद्रमा कर्क दोपहर के तीन बज के अट्ठावन मिनट तक, राहुकाल 1734 घटाव शाम के सात बज के सत्रह मिनट, विक्रमी संवत दो हज़ार इक्यासी शक संवत उन्नीस सौ चौवालीस मासाषाढ़ शुभ मुहूर्त अभिजीत 1158 घटाव बारह बज के तिरपन मिनट। पंचांग के पांच अंग। तिथि हिंदू काल गणना के अनुसार चंद्र रेखांक को सूर्य रेखांक से 12 अंश ऊपर जाने के लिए जो समय लगता है वह तिथि कहलाती है। एक माह में तीस तिथियां होती हैं और ये तिथियां दो पक्षों में विभाजित होती हैं। शुक्ल पक्ष की आखिरी तिथि को पूर्णिमा और कृष्ण पक्ष की अंतिम तिथि अमावस्या कहलाती है। तिथि के नाम प्रतिपदा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, अमावस्या, पूर्णिमा। नक्षत्र आकाशमंडल में एक तारा समूह को नक्षत्र कहा जाता है।
इसमें 27 नक्षत्र होते हैं और नौ ग्रहों को इन नक्षत्रों का स्वामित्व प्राप्त है। 27 नक्षत्रों के नाम अश्विन नक्षत्र, भरणी नक्षत्र, कृत्तिका नक्षत्र, रोहिणी नक्षत्र, मृगशिरा नक्षत्र, आर्द्रा नक्षत्र, पुनर्वसु नक्षत्र, पुष्य नक्षत्र, आश्लेषा नक्षत्र, मघा नक्षत्र, पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र, हस्त नक्षत्र, चित्रा नक्षत्र, स्वाति नक्षत्र, विशाखा नक्षत्र, अनुराधा नक्षत्र, ज्येष्ठा नक्षत्र, मूल नक्षत्र, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, श्रवण नक्षत्र, धनिष्ठा नक्षत्र, शतभिषा नक्षत्र, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र, रेवती नक्षत्र। वार वार का आशय दिन से है। एक सप्ताह में सात वार होते हैं। ये सात वार ग्रहों के नाम से रखे गए हैं: सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। योग नक्षत्र की भांति योग भी 27 प्रकार के होते हैं। सूर्य चंद्र की विशेष दूरियों की स्थितियों को योग कहा जाता है। दूरियों के आधार पर बनने वाले 27 योगों के नाम विष्कुंभ, प्रीति, आयुष्मान, सौभाग्य, शोभन, अतिगण, सुकर्मा, धृति, शूल, गंड, वृद्धि, ध्रुव, व्याघात, हर्षण, वज्र, सिद्धि, व्यातिपात, वर्यान, परिघ, शिव, सिद्ध, साध्य, शुभ, शुक्ल, ब्रह्म, इंद्र और वैधृति। करण एक तिथि में दो करण होते हैं, एक तिथि के पूर्वार्ध में और एक तिथि के उत्तरार्ध में। ऐसे कुल ग्यारह करण होते हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं: बव, बालव, कौलव, तैतिल, गर, वणिज, विष्टि, शकुनी, चतुष्पाद, नाग और किस्तोघ्न। विष्टिकरण को भद्रा कहते हैं और भद्रा में शुभ कार्य वर्जित माने गए हैं। याद रखें, ईमानदारी, आत्मविश्वास, प्रेम, एकाग्रता और धैर्य, इन गुणों की वजह से सफलता के साथ ही शांति भी मिलती है। ज्योतिष के सभी अलर्ट्स और ट्रेंडिंग खबरों के लिए आपकी राशिफल चैनल को सब्सक्राइब करें तथा अपने किसी भी विज्ञापन के लिए हमारे चैनल से संपर्क करें। आपका दिन शुभ हो। अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। धन्यवाद।